Hello everyone, welcome to my YouTube channel Chandra Fulara. Friends, Microsoft Office tutorials में मैं आज आपको समझाऊंगी हेडर, फुटर और Page Number. फ्रेंड्स, हेडर का यूज और फुटर का यूज हम तब करते हैं जब हम कोई 8-10 पेज या किसी मैगजीन का काम कर रहे हैं, कोई प्रोजेक्ट ऐसा बना रहे हैं जिसमें कई पेजेज हैं और हम हर पेजेज में नंबर शो कराना चाहते हैं या फिर कोई टाइटल शो कराना चाहते हैं, उसके लिए हम यूज करते हैं हेडर और फुटर। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही सब कुछ समझाने वाली हूँ। तो मेरी इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिएगा और पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। यहाँ पर मैंने MS Word ओपन करके रख लिया है और अब हम आते हैं Insert Tab में। Insert Tab में आएंगे हम हेडर। तो हेडर पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर, यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर एक छोटा सा एरो बना हुआ है जिसे कहते हैं ड्रॉप डाउन एरो। और इस एरो पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे ऑप्शंस दे रखे हैं। तो ये सारे हेडर के डिज़ाइन हैं, स्टाइल हैं। आप इनमें से कोई भी एक स्टाइल लेके अपना हेडर दे सकते हैं। अब फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर एक फर्स्ट वाला मैंने हेडर ले लिया है। तो जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो देखेंगे आप ऊपर एक हेडर एंड फुटर का एक नया टैब ओपन हो चुका है और इसमें डिज़ाइन, तो हेडर और फुटर की जो डिज़ाइनिंग होती है वो इस रिबन से होती है। तो यहाँ पर टाइप और टेक्स्ट लिखा है, इसकी जगह पे आप अपना कोई भी टेक्स्ट टाइप कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं टाइप कर रही हूँ, मैंने कंप्यूटर टाइप किया है और इसको आप इसकी अगर फॉर्मेटिंग करनी है तो आप इसको, इसके लिए आपको होम में आना होगा और इसका फॉन्ट साइज यहाँ से हम बढ़ा देते हैं। और मुझे कैपिटल लेटर में चाहिए था इसलिए मैं चेंज केस में जाके अपर केस में कर देती हूँ। और फॉन्ट साइज भी यहाँ से हम अपने हिसाब से कोई भी जो हमें पसंद है वो हम रख सकते हैं। और इसे बोल्ड भी कर दिया है मैंने और इसे सेंटर कर दिया है। तो आप देखेंगे ये यहाँ पे टाइप हो चुका है। और इसमें और कोई फॉर्मेटिंग आपको करनी है, बैकग्राउंड वगैरह डालना है, कुछ डालना है तो सारा आप होम से करेंगे। इस तरह से आप देखेंगे ये आ चुका है। अब ये हेडर जो है आपको हर पेज में शो करेगा। तो क्या हर पेज में शो कर रहा है या नहीं कर रहा है, इसके लिए हम देखते हैं। पहले इसे हेडर को क्लोज करते हैं और इंसर्ट में आके एक ब्लैंक पेज लेते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर दूसरे पेज में भी ये शो कर रहा है और फर्स्ट में भी शो कर रहा है। तो इसे बोलते हैं हेडर। और इस हेडर को आप अपने हिसाब से भी बना सकते हैं। आप इसके लिए आप क्लोज में आइए, सॉरी इसके लिए आप हेडर में आइए और हेडर में यहाँ पे आने के बाद इसमें कुछ भी आप डिज़ाइन कर सकते हैं, कोई पिक्चर्स ला सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिप आर्ट की पिक्चर लेके आती हूँ, देखिएगा। तो यहाँ से हम गो करते हैं और कोई भी एक पिक्चर लेके आते हैं। तो यहाँ से मैं देखिए नीचे आ गए हैं, यहाँ पे एक कंप्यूटर है, एक कंप्यूटर की पिक्चर आ चुकी है। इसको हम थोड़ा सा स्मॉल साइज में कर देते हैं और इसकी टेक्स्ट रैपिंग कर देते हैं। और इसके बाद देखिए इसको जहाँ मर्जी मैं रख सकती हूँ।
ये देखिए मैंने यहाँ पे इसको रख दिया है। तो ये हमारा हेडर में सेट हो चुका है। अब मुझे यहाँ पे कोई टाइटल लिखना है तो मैं अब टाइटल ले सकती हूँ। डिज़ाइन में आते हैं, हेडर में आते हैं और यहाँ से मैं कोई भी एक डिज़ाइन, रेडीमेड डिज़ाइन है, कोई सा भी एक डिज़ाइन यहाँ से ले लेती हूँ। तो यहाँ पे एक रेडीमेड डिज़ाइन पहले से बना हुआ है तो मैं इस डिज़ाइन को लेती हूँ और इस डिज़ाइन को लेने के बाद यहाँ पे मैं टाइप करती हूँ C O M P U T E R. मैंने कंप्यूटर टाइप कर दिया है और यहाँ पर आप डेट भी डाल सकते हैं, फ़िलहाल तो मैं डेट नहीं डाल रही हूँ। और अब मैं यहाँ पर एक क्लिप आर्ट की पिक्चर लेके आती हूँ। तो ये देखिए ये पिक्चर आ चुकी है, इसकी टेक्स्ट रैपिंग कर देते हैं, इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट करते हैं और इसकी पिक्चर साइज़ को छोटा करके यहाँ पे मैं रख देती हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पे इसकी मैं फॉर्मेटिंग फिर से करती हूँ, इसको बड़ा कर देते हैं और चेंज केस इसको कैपिटल लेटर में कर देते हैं, बोल्ड भी कर देते हैं। तो अब आप देखिएगा यहाँ पर ये चीज़ जो है आपको हर पेज में शो करेगी। तो यहाँ से मैं डिज़ाइन में आके इसे क्लोज कर देती हूँ और देखिए ये इस पेज में भी शो कर रहा है। तो फ्रेंड्स इस तरह से इसे बोलते हैं हेडर। आप इसमें और अच्छी डिज़ाइनिंग भी कर सकते हैं, जितना चाहे आप उतना डिज़ाइन आप इसमें और अच्छी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं, जितना चाहे इसे अच्छा बना सकते हैं। अब हम इसकी फुटर में आते हैं। तो फुटर में आने के लिए हम गो टू फुटर करेंगे और जैसे गो टू फुटर करेंगे तो यहाँ पे आ चुके हैं। फुटर में हमेशा हमारा नंबर होता है, तो यहाँ पे फुटर ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आप देखेंगे नंबर वाला ऑप्शन है। बाकी बहुत सारे फॉर्मेट दे रखे हैं, तो यहाँ से आपको जो फॉर्मेट पसंद आता है वो ले लेंगे। तो यहाँ से मैंने एनुअल ले लिया है और ये देखिए फुटर में वन आ चुका है। जैसे इसके सेकंड पेज में आते तो आप देखेंगे यहाँ पे टू आ गया है। और अगर आपको वन टू में फॉर्मेटिंग नहीं करनी है, आप चाहते हैं कि मैं ए बी सी डी में या फर्स्ट सेकंड थर्ड करना चाहती हूँ, तो यहाँ से Page Number में आएंगे और फॉर्मेट Page Number पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे नंबर फॉर्मेट दे रखा है, इसमें क्लिक करेंगे और ए बी में ले लेते हैं। यहाँ से स्टार्ट एट करेंगे, पेज नंबरिंग लिखा है स्टार्ट एट, ओके। तो देखेंगे ए बी, इस तरह से हम जितने भी पेज हम इसमें इंसर्ट करते जाएंगे सब में ये हेडर फुटर आते जाएगा। तो फ्रेंड इस तरह से इसमें हेडर और फुटर का हम यूज करते हैं। अब मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी पेज नंबरिंग कैसे की जाती है। इसके लिए इंसर्ट में आते हैं और इंसर्ट में आने के बाद हम आएंगे Page Number पर। Page Number पर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे टॉप में नंबर देना है, बॉटम में देना है, मार्जिन में देना है, करंट पोजीशन देना है, कैसे देना है आप यहाँ से दे सकते हैं। तो फिलहाल तो मैं टॉप पेज पे देती हूँ और सेंटर में दे देते हैं। तो सेंटर में जैसे क्लिक किया आप देखेंगे यहाँ पे वन नंबर आ चुका है और फॉर्मेट के लिए वही टूल बार हमारे पास है। तो यहाँ पे मैंने वन की जगह पे फर्स्ट सेकंड देना चाहती थी, तो Page Number में फिर से आते हैं फॉर्मेट Page Number और यहाँ से हम फर्स्ट सेकंड ले लेते हैं, स्टार्ट एट ओके। तो आप देखेंगे यहाँ पे Page Number आ चुका है। अब ये Page Number मैं यहाँ पे नहीं देना चाहती थी, बल्कि मैं देना चाहती थी बॉटम में। तो यहाँ से हम बॉटम में आ जाते हैं और बॉटम में सेंटर में देना चाहती थी, राइट सॉरी राइट हैंड देना चाहती हूँ, तो राइट में देखिए ये first second third first second आ चुका है। फर्स्ट सॉरी यहाँ पे नंबरिंग फर्स्ट की आ चुकी है। अगर मैं इसमें पेज इंसर्ट करती हूँ तो आप देखेंगे पेज इंसर्ट कर लेते हैं यहाँ से, तो यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे सेकंड नंबर आ चुका है। तो इस तरह से ये कहलाती है पेज नंबरिंग। तो फ्रेंड इस तरह से आप यहाँ पे हेडर, फुटर और Page Number का यूज कर सकते हैं।
और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए thanks, bye bye, take care.